दोस्तों, अगर आपके amplifier में Humming की समस्या आ रही हो तो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना। इस वीडियो से आपके Humming की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से हो जाएगा। जो भी स्टेप्स बताऊंगा सभी को आप फॉलो करके देख लेना। और दोस्तों, अगर आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस वीडियो को देख के हो जाता है तो इस वीडियो में एक प्यारा सा कमेंट और एक लाइक अवश्य कर लेना। अगर फिर भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ना हो तो कमेंट करके अपनी प्रॉब्लम ज़रूर शेयर करना। मैं कुछ नया तरीका भी यहाँ पर बताने की आपको कोशिश करूंगा। बेसिकली वो चीज़ें यहाँ पर ज़्यादा बताऊंगा जहाँ जहाँ से Humming की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आसानी से हो जाता है। ये किसी भी amplifier की बात करूंगा, एग्जाम्पल एग्जाम्पल के लिए भले मैंने यहाँ पर चौवालीस चालीस बोर्ड रखा हुआ है, ये किसी में भी अप्लाई होएगा, ये तीस पचपन में भी काम करेगा, सभी में भी, बिल्कुल कोई सा भी amplifier हो, भले बीस पच्चीस हो, भले आपका होम थिएटर हो, सभी में काम करेगा, बस amplifier होना चाहिए। सबसे पहले तो आ, वो चीज़ बताऊंगा जहां पर Humming की समस्या बहुत बार देखी गई है। देखिए, ब्लूटूथ कार्ड लगाने के बाद Humming एक ची करके एक Humming का एक हल्का सा साउंड आने लगता है ब्लूटूथ कार्ड लगाने के बाद या यूएसबी कार्ड लगाने के बाद। अगर ये आपके साथ हो रहा हो तो एक छोटा सा काम कर लो, यहाँ पर यहाँ पर ग्राउंड और फाइव वोल्ट के पॉइंट पे एक कैपेसिटर लगा लो। अब कैपेसिटर की जो वैल्यू होगी वो भी आपको बता देता हूँ। कैपेसिटर आप इस वैल्यू का नॉर्मली लगा सकते हैं। अगर आपके पास 25 वोल्ट का हो तो 25, वैसे मिनिमम आपके पास 10 वोल्ट का होना चाहिए। अगर 10 वोल्ट का आपके पास अवेलेबल नहीं हो तो आप यहाँ पर 16 या फिर 25 वोल्ट का लगा सकते हैं कैपेसिटर। लेकिन कैपेसिटर का वोल्टेज के बाद आपने यहाँ पर माइक्रोफैरेड जरूर देखना है। भाई 220 माइक्रोफैरेड या फिर इससे थोड़ा सा ऊपर का भी आप लगा सकते हैं, और थोड़ा सा और ऊपर हज़ार माइक्रोफैरेड का भी हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको भी आप लगा सकते हैं। कैपेसिटर अक्सर फिल्टर करने के लिए होता है। जो भी आप कैपेसिटर का जहां पर भी इस्तेमाल कर रहे हैं ना, कैपेसिटर हमेशा सर्किट में एक फिल्टर, सर्किट में वोल्टेज को फिल्टर करने का काम करता है। इसे नॉर्मल लैंग्वेज में फिल्टर भी कहा जाता है। तो ये फिल्टर करने का काम करता है। जो आपके यहाँ से जो वोल्टेज इसको मिल रही है फाइव वोल्ट, वो आ, फिल्टर नहीं हो पाती कई कारणों से, कभी-कभी फिल्टर नहीं हो पाती है, तो यहाँ पर Humming की समस्या इसके थ्रू कभी-कभी देखने के लिए मिलती है। तो एक अलग से यहाँ पर कैपेसिटर लगा के आप इसको आ, Humming की समस्या को ख़त्म कर सकते हैं इसके थ्रू अगर आ रही हो तो। इस तरीके से यहाँ पर ग्राउंड की जगह आप ये इस कैपेसिटर का नेगेटिव रहता है और ये पॉजिटिव है, जिसको नहीं पता उनके लिए कह रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट कर लो और यहाँ पर ऊपर से सॉकेट जो भी होता है वो लगा लो। इस इससे जो समस्या आ रही है वो खत्म हो जाएगी। अब दूसरा है amplifier से अगर Humming की समस्या आ रही हो। देखिए कई बार क्या होता है, आप लकड़ी के बॉक्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, जैसे आपने मेटल का अगर amplifier है या किसी भी टिन वगैरह का amplifier है तो उसमें Humming की समस्या बहुत कम देखने के लिए मिलती है, प्रॉपर ग्राउंडिंग उसमें रहती है। अगर आप किसी लकड़ी के बॉक्स वगैरह का या प्लाईवुड के बॉक्स वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं amplifier को असेंबल करने के लिए, तो वहाँ पर Humming की समस्या थोड़ा सा ज़्यादा हमें मिलती है, वो प्रॉपर ग्राउंड ना होने की वजह से ऐसा होता है। तो वहाँ पर आ, सबसे पहले तो आपने क्या करना है, amplifier में आ, जो ग्राउंड का पॉइंट है वहाँ से एक वायर उठा लेनी है। जो आप वहाँ पर अगर ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल, देखिए डीसी में Humming की समस्या बहुत कम देखने के लिए मिलती है, लेकिन अगर आप ट्रांसफार्मर या फिर एसी से आप amplifier को चला रहे हो तो वहाँ पर Humming की समस्या ज़्यादा मिलती है। तो यहाँ पर क्या करना है, आ, ये जो आप देख रहे हैं amplifier में जो मेन कैपेसिटर होता है, मेन कैपेसिटर यानी कि जो रेक्टिफायर के जस्ट बाद में ये जो मेन कैपेसिटर होता है, तो यहाँ पर मेन कैपेसिटर का जो नेगेटिव पॉइंट है इसको यहाँ से एक वायर उठा के ट्रांसफार्मर के यहाँ पर बॉडी के साथ, ट्रांसफार्मर की बॉडी के साथ इसको सोल्डरिंग करना है और वहीं से एक वायर उठा के, यानी कि प्रॉपर ग्राउंडिंग का आपको बता देता हूँ, कैपेसिटर के नेगेटिव से ट्रांसफार्मर के यहाँ पर स्क्रैच करके सोल्डरिंग कर लो एक वायर, और यहीं से नेगेटिव उठा के जितने भी आपके amplifier में पोटेंशियोमीटर हैं, बेस, ट्रेबल, वॉल्यूम का या बैलेंस का जितने भी हैं, वहीं से उठा के इनके यहाँ पर बॉडी में स्क्रैच करके है ना एक एक वायर यहाँ पर लगा लो। जैसे कि एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपने इस तरीके से इसको सोल्डरिंग करा, amplifier में ये बेस टेबल जो भी हो सभी पोटेंशियोमीटर के बॉडी के साथ एक एक वायर कनेक्ट करके और यहाँ पर ये मेन कैपेसिटर के नेगेटिव से कनेक्ट कर लेना है और वहीं से एक वायर ट्रांसफार्मर के यहाँ से भी कनेक्ट होना चाहिए। इससे आपकी Humming की जो समस्या है नब्बे प्रतिशत तक खत्म हो जाती है। तो ये दो स्टेप्स आप फॉलो कर लो, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। कुछ आ, कुछ वो Humming के जो कारण होते हैं वो मेन कैपेसिटर के वीक हो जाने की वजह से भी होते हैं। कभी-कभी क्या होता है amplifier में अगर ये मेन कैपेसिटर का आपका वीक पड़ जाए, ये जो हज़ार माइक्रोफैराड का है इसको आप जब कैपेसिटर मीटर में चेक करोगे तो ये जो इसकी कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा कम अगर हो जाए तो ये Humming की समस्या देखने के लिए मिलती है। तो कभी-कभी इसकी वजह से भी होता है, तो इसको भी आप एक बार चेंज कर लेना। तो ये सब स्टेप फॉलो करने के बाद अगर नहीं हो रहा हो, या तो सबसे पहले आप कैपेसिटर ही चेंज करके देख लो, उसके बाद इन सभी स्टेप्स को फॉलो कर लेना। और नंबर तीन, नंबर चार में आता है आपका आईसी। कभी-कभी आईसी में भी प्रॉब्लम्स होने की वजह से ऐसा होता है। ज़रूरी नहीं कि आपकी आईसी बिल्कुल ओरिजिनल हो तो आपकी आईसी में नहीं, भाई हम किसी भी इलेक्ट्रॉनिक में जो भी कंपोनेंट्स है किसी भी की भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं होती है कि वो कंपनी से है तो बिल्कुल बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वो बिल्कुल उसमें मोहर लगी हुई रहेगी कि वो ओरिजिनल है, ऐसा नहीं होता है। कभी-कभी आपकी आईसी में भी प्रॉब्लम्स आती हैं तो आईसी की वजह से भी प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। तो लास्ट स्टेप जब सब कुछ फॉलो कर लिया, जब आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए तो आईसी को चेंज करके एक बार देख लो। अगर आ, ये तो आईसी से रहा। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो आपके पोटेंशियोमीटर हैं उनमें भी कभी-कभी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, उनसे भी होता है। तो इतनी जगह से हमारा Humming की समस्या आ, का जो है सॉल्यूशन होता है। आ, कार्ड में यहाँ पर कैपेसिटर लगाने से, मेन कैपेसिटर चेंज करने से और प्रॉपर ग्राउंडिंग करने से, ठीक है, प्रॉपर ग्राउंडिंग से मेरा मतलब है कि जो आपके यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर की बॉडी है, यहाँ से कैपेसिटर के नेगेटिव में और कैपेसिटर के नेगेटिव से यहाँ पर वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर के बॉडी के साथ आप कनेक्ट कर लो, आपकी Humming की समस्या का समाधान बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम्स आती हैं तो एक बार भाई कमेंट कर लेना, मैं और भी कई सारे जो तरीके हैं वो सब के सब आपके सामने रख दूंगा। लेकिन जो यहाँ पर जो चीज़ें रखी हुई हैं वो सब के सब बिल्कुल हमारे साथ आ, हमने सब चीज़ में प्रैक्टिकल करके देखा हुआ है, इसलिए आपके सामने अपने अनुभव को मैं साझा कर रहा हूँ। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके शेयर कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट अवश्य कर लेना। Thank you so much watching this video.